Hello everyone, welcome to our channel MCB MCB. Friends, आज एक quick and easy saree kuchu design बनाएंगे बिगिनर्स के लिए। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए ये मैंने 90 strands of silk thread लिया है और ये gloden beads 2 mm के गोल्डन बीड्स लिए हैं। फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन बनाना बहुत ही ईजी है, बिगिनर्स इसे इजीली बना सकते हैं। One to one and half hours के अंदर अंदर ये डिज़ाइन इजीली बन जाएगा। फ्रेंड्स, व्हाट्सएप से सृष्टि जी ने एक बिगिनर्स सिंपल डिज़ाइन बनाने का रिक्वेस्ट किया था। फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें इस टेप और marker की मदद से एवरी वन इंच के डिस्टेंस पे मार्क करना है। नेक्स्ट हमें नॉर्मल सेविंग नीडल में two strands of cotton thread लेना है। हमें यहाँ पे गोल्डन कलर का Cotton thread लेना है और एक नॉट डाल लेना है। ये जो हमने मार्क किया हुआ है, इस एग्जैक्ट इस मार्क के बैक साइड से नीडल को पास कर लेंगे। उसके बाद ये जो टू एम एम के गोल्डन beads हैं, फर्स्ट हमें दो बीड्स लेने हैं। इन दोनों बीड्स को पल्लू के ऊपर इस तरीके से नीटली स्टिच कर लेंगे। उसके बाद फिर से हमें इस बीड के थोड़े से ऊपर से साइड से नीडल को पास कर लेना है। नेक्स्ट हमें इस नीडल में टू एम एम के तीन गोल्डन beads इंसर्ट कर लेने हैं। एक, दो और ये तीन, टोटल तीन बीड्स इंसर्ट कर लेना है। उसके बाद ये जो दो बीड्स हमने स्टिच किए हुए हैं, इसके ऊपर ही इस तरीके से हमें इन तीनों बीड्स को स्टिच कर लेना है। यहाँ से हम नीडल को बैक साइड लेंगे। इन तीनों बीड्स को स्टिच करने के बाद साइड के ये जो दो बीड्स हैं, इन दोनों बीड्स के ऊपर सेंटर में से हमें नीडल को पास कर लेना है। उसके बाद टू एम एम के दो गोल्डन beads नीडल में इंसर्ट कर लेना है और ये जो तीन बीड्स हमने स्टिच किए हुए हैं, इसके ऊपर ही इन्हें टच करते हुए इन दोनों बीड्स को भी स्टिच कर लेना है। फ्रेंड्स, हमने ये फर्स्ट लाइन में दो बीड्स, सेकंड लाइन में तीन और थर्ड लाइन में दो बीड्स, इस तरीके से टोटल सेवन बीड्स स्टिच कर लिए हैं। और साइड के ये जो दो बीड्स हैं, यहाँ से हमें इन बीड्स के नज़दीक से नीडल को पास कर लेना है। उसके बाद इन दोनों बीड्स के ऊपर से नीडल इस थ्रेड को हम पास कर लेंगे और इसे स्टिच कर लेना है। नेक्स्ट हमें इस साइड वाले ये जो दो बीड्स हैं, इन दोनों बीड्स के सेंटर में से नीडल को पास कर लेना है। उसके बाद इन दोनों बीड्स के ऊपर से नीडल को पास करते हुए इन्हें भी हमें स्टिच कर लेना है। इस तरीके से ये सभी बीड्स एक फ्लावर शेप में आ जाएंगे और इनका शेप इसी तरह से रहेगा। सेवन बीड्स स्टिच करने के बाद नेक्स्ट हमें पल्लू को टर्न करते हुए बैक साइड एक दो अच्छे से टाइट नॉट्स बनाने हैं।
दो नॉट्स बनाने के बाद एक्सेस Cotton thread हमें कट कर लेना है। और अब नेक्स्ट हमें two strands of golden colour का Cotton thread लेना है, एक नॉट डाल लेना है। ये जो नेक्स्ट वाला मार्क है, इस मार्क के बैक साइड से नीडल को हम पास कर लेंगे। इस बीड में हमें टू एम एम के दो गोल्डन बीड्स इंसर्ट कर लेने हैं। इन दोनों बीड्स को पल्लू के ऊपर स्टिच कर लेना है। उसके बाद इन बीड्स के थोड़े से ऊपर साइड से हमें नीडल को पास कर लेना है। इस तरीके से पास कर लेने के बाद इस नीडल में हमें टू एम एम के टोटल तीन बीड्स इंसर्ट करने हैं। इन तीनों बीड्स को, ये जो दो बीड्स हैं, इन दोनों बीड्स के ऊपर इन बीड्स को टच करते हुए नीटली स्टिच कर लेना है। इस तरीके से तीन बीड्स स्टिच करने के बाद ये जो दो बीड्स हैं, इन दोनों बीड्स के सेंटर में थोड़े से ऊपर से नीडल को हम पास कर लेंगे। फ्रेंड्स, इसी मेथड का यूज़ करते हुए मैंने स्क्वायर और ट्रायंगल शेप के और भी सारे कुछ डिज़ाइंस बनाए हुए हैं। उनका लिंक मैंने वीडियो के एंड में दे दिया है, वो दोनों videos आपको इजीली मिल जाएंगे। ऑल्सो मैंने लेटेस्ट Sareekuchu tessels design का एक प्लेलिस्ट बनाया हुआ है, उसका भी लिंक मैंने वीडियो के एंड में और डिस्क्रिप्शन में दोनों में दे दिया है। बिगिनर्स के लिए जो नॉर्मल सेविंग नीडल से बनाए हुए और भी डिज़ाइंस हैं, उनका लिंक मैंने ऊपर आई बटन में दे दिया है। आप आई बटन पे क्लिक कीजिए, वो सभी videos आपको इजीली मिल जाएंगे। और अब नेक्स्ट हमें पल्लू को टर्न करते हुए पल्लू के बैक साइड एक दो अच्छे से टाइट नॉट्स बनाने हैं। दो नॉट्स बनाने के बाद एक्सेस Cotton thread को कट कर लेना है। नेक्स्ट हमें नॉर्मल सेविंग नीडल में six strands of silk thread लेना है। ये जो फर्स्ट की जो दो बीड्स हैं, सिर्फ इन दो बीड्स में से इस नीडल को हम पास कर लेंगे। नीटली इन silk thread को पास करने के बाद थोड़ा सा धागा एक्स्ट्रा छोड़ते हुए एक्सेस silk thread को कट कर लेना है। उसके बाद इन दोनों थ्रेड्स को मिलाते हुए ये जो ऊपर की जो दो बीड्स हैं, इस बीड्स के नज़दीक ही एक टाइट नॉट बनाना है। फ्रेंड्स, हमें यहाँ पे जिस कलर का कुचू बनाना है उसी कलर का six strands of silk thread use करना है। एक और बार six strands of silk thread लिया है, सिर्फ इन दो बीड्स में से नीडल को हम पास कर लेंगे। दोनों तरफ से silk thread को नीट करते हुए एक्सेस silk thread को कट कर लेना है। उसके बाद इन दोनों थ्रेड्स को मिलाते हुए हल्का सा ट्विस्ट करके इन दो बीड्स के नज़दीक ही एक टाइट नॉट बनाना है। इन सभी थ्रेड्स को निकाल के यहाँ पे टाइट नॉट बनाएंगे। और अब नेक्स्ट हमें 90 strands of silk thread लेना है। ये जो नॉट है, इस नॉट के बैक साइड से इस नीडल को हम पास कर लेंगे।
इन silk thread को नीट करते हुए कुचू बनाना है। फ्रेंड्स, कुचू डिज़ाइन से रिलेटेड आपके कोई भी डाउट्स हैं, कोई भी सवाल है, मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। ऑल्सो मैंने अपना WhatsApp number, Facebook link भी डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। जल्द ही tips and tricks related to saree kuchu tassels design का एक वीडियो आने वाला है। उस वीडियो में आपके डाउट्स मैं क्लियर करने की ज़रूर कोशिश करूँगी। और अब नेक्स्ट हमें इन सभी silk thread और zari thread को नीट करते हुए एक और टर्न लेंगे। इस तरीके से दो टर्न्स लेने के बाद एक और टर्न लेके साइड में नॉट लगाना है। इन zari thread का एक नॉट बनाएंगे। और अब नेक्स्ट हमें ये जो zari thread है, इस zari thread के ऊपर से नीडल को पास कर लेना है। उसके बाद ये जो zari thread है और silk thread, इन दोनों को मिलाते हुए एक्सेस सभी थ्रेड्स को हम कट कर लेंगे। हमने यहाँ पे बेबी कुचू बनाया है। फ्रेंड्स, ये एक टैजल रेडी हो गया है। इसी तरीके से बाकी सभी बनाना है। फ्रेंड्स, आप ये देख सकते हैं अब ये टैजल्स रेडी हो गए हैं। सिंपल एंड इजी डिज़ाइन है। I hope आपको ये डिज़ाइन ज़रूर पसंद आया है। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा।
चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, पास में लगे बेल आइकन को भी प्रेस करके ऑल पे क्लिक कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट videos में, तब तक के लिए thanks for watching, see you soon, bye bye.